Assalaam o Alaikum everyone, welcome to my channel, welcome to another vlog. और आज के दिन का जो आगाज़ है बड़ा खूबसूरत हुआ है। वेदर यहाँ पे टोटली चेंज हो गया है। इस्लामाबाद रावलपिंडी में अब प्रॉपर सर्दी आ गई है और ये सुबह का टाइम है, मैंने बच्चों को स्कूल भेज दिया है और उसके बाद तकरीबन I guess आठ बजे का टाइम है। और जिन लोगों के साथ, जिन लोगों ने मेरे पहले व्लॉग देखे हैं तो उन्होंने मेरा व्लॉग देखा होगा जिसमें मैंने gardening की थी। तो मैंने कुछ सीड्स वगैरह लेके आई थी और प्लांट्स लेके आई थी और मैंने gardening स्टार्ट की थी। तो ये धनिया था, काफ़ी हद तक ये उग आया है, उग गया है। और ये टमाटर हैं और एक ही पोट में मैंने टमाटर और प्याज बो दिए थे। अब मैं दरअसल मेरा ये फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था, मुझे ऐसे जितना कोई ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, मैंने जस्ट एक ट्राई किया था। और ये जो मिर्चें हैं ये थोड़ी स्लो हैं, बाकी तो मुझे थोड़ी अच्छी इम्प्रूवमेंट नज़र आ रही है और थोड़ी एक मोटिवेशन हो रही है कि अच्छा चीज़ें बन रही हैं, लेकिन मिर्चें जो हैं वो थोड़ी अभी स्लो हैं। तो मैंने आपके साथ शेयर करने का मकसद यही था कि मैं आप लोगों को दिखाऊं कि जिन लोगों ने मेरा वो व्लॉग देखा है कि क्या बना मेरी gardening का। उसके बाद सुबह जैसे ही बच्चे गए हैं तो मैंने सोचा कि कुछ कपड़े हैं, इससे पहले वाले व्लॉग में मैंने किचन की क्लीनिंग की थी तो साथ साथ मैंने कुछ वॉशिंग भी की थी, लेकिन कल मैं सिर्फ तीन लोट्स जो हैं वो धो पाई। तो आज मैंने सोचा कि एक लोट दो लोट रह गए थे तो वो आज धो लेती हूँ। तो बस मैं सुबह सुबह अपना ये मशीन ऑन कर देती हूँ, उसके बाद ये होता है कि सारा दिन फिर कपड़े शपड़े धुलते रहते हैं और मैं बाकी फिर काम कर लेती हूँ। तो रात में मैंने ये जो किचन क्लीनिंग वाले मेरे जो टावल्स होते हैं ये मैंने ब्लीच और सर्फ में भिगो के रखे थे, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डस्टिंग हुई है किचन की, घर की, तो ये कपड़े काफ़ी अब मैले से हो गए थे। तो वैसे तो ये डेली बेसिस पे धुलते रहते हैं, लेकिन इस तरह मैं करती हूँ कि वीक में एक दफ़ा मैं या जब बहुत ज़्यादा क्लीनिंग करूँ तो फिर मैं इनको ब्लीच में भिगो देती हूँ और फिर इतने अच्छे ये हो जाते हैं, बहुत अच्छे से ये साफ़ हो जाते हैं। तो बस अब मैंने इसको भिगो के रखा हुआ था, अब मैं इसको थोड़ा ब्रश के साथ जहाँ जहाँ भी स्टेन्स हैं या मट्टी है या इस तरह के कोई पार्टिकल्स वगैरह हैं उससे क्लीन कर लूँगी और ये बड़े अच्छे फिर नए जैसे हो जाएंगे, साफ़ सुथरे हो जाएंगे। तो आज का दिन जो है वो बिज़ी मैंने नहीं रखा, because पिछले कुछ दिनों से मैं काफ़ी ज़्यादा मेरी जो रूटीन है वो बिज़ी जा रही थी और क्लीनिंग और ये सब काम चल रहे थे। तो आज का दिन बड़ा लाइट सा रखा मैंने कि बीच में थोड़ा सा ब्रेक भी मिलना चाहिए। ऐसे ये है कि इंसान बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो जाता है काम करके। और पहले तो काफ़ी मैंने जो काम है अपने डीप क्लीनिंग्स वगैरह वो तो कंप्लीट मेरी हो गई थी। तो आज मैंने सोचा कि कुछ थोड़ा रिफ़्रेश हुआ जाए, कुछ अपने आप पे भी थोड़ा फोकस किया जाए और बच्चों को आज थोड़ा टाइम दे दिया जाए, क्योंकि बाकी दिन बीच बीच में मैं बच्चों को टाइम दे रही थी लेकिन इतना ज़्यादा टाइम नहीं दे रही थी। तो सोचा आज मैं इनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करूं। तो बस आज का व्लॉग जो है वेरी सिंपल है और एक अपडेट है gardening की और बच्चों के हवाले से मैं थोड़ी बात करूंगी कि बच्चों का थोड़ा एक्सपोजर और बच्चों को किस तरह थोड़ा कंट्रोल किया जाए और बच्चों को किस तरह थोड़ा गाइड किया जाए।
road safety और इनको किस तरह सिखाया जाए कि आपने अपना और दूसरे बहन भाइयों का कैसे ख्याल रखना है। तो ये आपके साथ शेयर करूँगी। उसके अलावा आज मैं गई थी सैलून। काफ़ी दिनों से मैं बड़ा डल फील कर रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं अपने बाल जो हैं वो आ, कट करवाऊँ। मैं कोई नया haircut चाह रही थी और काफ़ी देर से मैं ये बॉब haircut चाह रही थी। तो मैं depilexsaloon हमारे ये बहरिया टाउन में है फेज़ सेवन में, तो वहाँ पे मैं गई थी तो मैंने अपना ये haircut करवाया, नई लुक चाह रही थी तो मैंने सोचा ये भी आपके साथ थोड़े से क्लिप्स जो हैं वो मैं शेयर करूँ। और प्रॉपर मैं इसको आ, आ, वीडियो इसकी नहीं बना पाई, तो थोड़े से मैंने बस क्लिप्स लिए थे, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। काफ़ी अच्छी मेरा मेरा haircut हो गया था और टोटल एक नई लुक आ गई थी। उसके बाद सैलून जाने के बाद लंच वगैरह करने के बाद हम लोगों ने सोचा कि वेदर अच्छा है, बच्चों को क्यों ना बाहर लेके जाया जाए। तो ये मैं क्लिप अब यहाँ से ऑनवर्ड जो हैं बच्चों को बाहर लेके गए थे तो वो शुरू करी थी। सबसे पहले जब भी आप बच्चों को कहीं घर से बाहर लेके जाएं, जस्ट लाइक कि आप वॉक करने जा रहे हैं या बच्चों को थोड़ा घुमाने के लिए किसी करीबी गार्डन वगैरह में जा रहे हैं, तो मेक श्योर बच्चों को हमेशा पूरी पैंट्स पहनाएं। अब तो वेदर वैसे ही चेंज हो गया, लेकिन अगर गर्मियाँ भी हैं तो हम गर्मियों में भी बच्चों को पूरी पैंट्स पहनाते थे, और ताकि क्योंकि अक्सर बच्चे गिर जाते हैं, बहुत केयर के बावजूद भी बच्चे गिर जाते हैं, तो इनको पूरी पैंट्स पहनाएं ताकि इनके जो नीज़ हैं वो एक्सपोज ना हो, इनके पाँव, टांगे, शैंक्स एक्सपोज ना हो। और अगर इनको ये गिर जाएं तो एक कपड़े की वजह से इनकी थोड़ी सेफ्टी हो जाती है। उसके बाद हमेशा बच्चों को कंफर्टेबल शूज़ पहनाएं, जॉगर्स होने चाहिए या फ्लीट या बंद शूज़ होने चाहिए, कभी भी ओपन जूते ना पहनाएं, ऐसे बच्चे ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। तीसरा, अगर बच्चे स्कूटी, साइकिल्स या इस तरह की कोई एक्टिविटी करें या भागना दौड़ना है तो आप उनको नी पैड्स भी पहना सकते हैं। मेरे पास नी पैड्स हैं, लेकिन दरअसल हम लोग साथ थे और तीन लोग हम हैंडल कर रहे थे बच्चों को, तो इस वजह से नी पैड्स नहीं लिए। और वैसे भी हमारा ज़्यादा मूड नहीं था कि ये बहुत ज़्यादा देर के लिए हम इनको लेके जाएंगे, बस थोड़ी देर के लिए हम लोग निकले थे, तो इस वजह से नी पैड्स ऐसे नहीं रखे, लेकिन रख लेना ज़्यादा बेहतर है। अगर आपके बच्चे, मेरी बेटियां अब काफ़ी केयरफुल हो गई हैं, ये बहुत ज़्यादा मूव करती हैं केयरफुली, because हमने इनको इस तरह ट्रेन कर लिया है कि आपने केयरफुल रहना है और आपने बहुत ज़्यादा फास्ट मूव नहीं करना, तो बेध्यानी से ये खेलती नहीं है, बड़ा सोच समझ के खेलती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हम लोगों को अब टेंशन नहीं होती। उसके बाद बच्चों को जब भी घर से निकलें, अपने इर्द गिर्द आप कभी भी जाएं तो बच्चों को थोड़ा रोड सेंस के बारे में समझा दें कि जब भी आपने जाना है रोड पे, आप लोगों ने लेफ़्ट एंड राइट देखना है, जो बेसिक हमारा रोड क्रॉसिंग का एक पार्ट होता है, तो आप वो करें। इसके अलावा बच्चों को कहें कि हमेशा रोड पे जो है वो स्लोली मूव मूव करें। और ये तो वैसे हमारा एरिया इतना सेफ़ है और इतना ज़्यादा ये यहाँ पर जो ट्रैफिक है वो इतनी ज़्यादा हैवी ट्रैफिक नहीं होती, लेकिन ये है कि जहाँ पे जिस एरिया में आप लोग रहते हैं अगर हैवी ट्रैफिक वगैरह है तो फिर उसमें ये है कि बच्चों को आपने कंट्रोल करना है, बच्चों के साथ साथ आपने रहना है, उनके हैंड्स को होल्ड करना है और उनके बहुत करीब करीब रहना। तो ये एक पॉइंट है बच्चों से रिलेटेड, बच्चों की सेफ्टी से रिलेटेड। और अब हम आगे थे, हमारे घर के करीब ही ये रोड्स बने हुए हैं, यहाँ पर अक्सर लोग वॉक के लिए आते हैं और यहाँ पे ट्रैफिक बहुत कम होती है। तो भी अब आप देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरी बेटियां हैं इनको प्रॉपरली समझाया हुआ है। ये जैसे ही दूर से आवाज़ सुनती हैं किसी भी गाड़ी वगैरह की तो ये फ़ौरन अलर्ट हो जाती हैं और साइड के बिल्कुल किनारे पे चली जाती हैं। तो ये थोड़ा बहुत बच्चों को सेंस होनी चाहिए। बच्चों को आप अपनी ज़िंदगी में थोड़ा ठहराव बच्चों की लाइफ में होना चाहिए, बच्चों को थोड़ा ठहराव के साथ हर चीज़ करनी चाहिए। बहुत से बच्चे होते हैं बस हर हलचल जैसे उनको मची होती है और वो बड़ा खेलना है तो तेज़ तेज़, चलना है तो तेज़ तेज़, तो बच्चों को थोड़ा सा समझाना चाहिए बैठ के। और अगर आपके पाँच छः साल के बच्चे हैं तो वो थोड़ा बहुत अब सुनने के मूड में आ जाते हैं। बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो वो नहीं सुनते, लेकिन उनको तभी से आपको रोकना चाहिए, उनको सिखाना चाहिए और उनको थोड़ा सा अपनी टोन भी सख्त करनी चाहिए ताकि वो आपकी बात एटलीस्ट सुने। और अब ये देखें, जो मेरी बड़ी बेटी है ज़ैनब, वो जो छोटी सबसे मेरी बेटी है वो, वो तो इज़ा ने नया नया चलना सीखा है तो अब उसको बहुत दिल करता है कि वो चले। तो ज़ैनब एक अच्छी बड़ी बहन के <laughs> की तरह उसका हैंड होल्ड किए हुए है और उसको चला रही है और उसको प्रॉपर कहती थी नहीं मेरे पास आएँ, रोड के इस साइड आएँ। तो इस तरह की बातें बच्चों को सिखानी चाहिए, बच्चों की में ट्रेनिंग होनी चाहिए। आप ख़ुद भी इस तरह की बातें, अगर आप केयरफुल होंगे, आप केयरिंग होंगे तो आपके बच्चे भी केयरिंग होंगे। सो बस ये छोटे से क्लिप्स थे जो आज मैं रिकॉर्ड कर पाई और आज टोटली फैमिली डेडिकेटेड डे था। सो that is it. इंशाअल्लाह ताला मैं जल्द ही आपसे एक बहुत मज़े के वीडियो के साथ मिलूँगी। Thank you so much for watching this video. Take care. अल्लाह हाफिज़।